नमस्कार दोस्कों मेरे चनल में आप सभी का शागत है तो आज के रश्मी में हम बनाएंगे गाजर का हलुआ बिना कद्दू कस करे एकदम अशान तरीके से तो चलिए शुरू करते हैं पर पहले हम गाजर को छील लेते हैं तो इधर हमने दूल दरम करने रख दिया है तब तक हमारा दूल भी उबल जाएगा तो इतने गाजर हमने छील दिये हैं दो चार और रहगे इनको भी छील लेते ही गाजर हमारे शारे छील चुके हैं तो आज मां आपको गाजर का हलुआ बनाने ऐसान तरीके से बताऊंगी बिना कदू कस करें इसको हमने धोके रख दिया है तो सबसे पहले हम जो बड़े-बड़े पीशे इसके दो हिश्य में बाटेंगे इस तरीके से इस तरीके से वह करंगे ज्यादा छोटा नहीं करना ह हम चैनल रहें हुआ तो चल इस सारे गाजर को हम काट लेते पहले तो अचाले को हमने कार्ट के दो पीश्य में भोक दिया है देड़ किलो गाजर है हमारा तो हम सब्चोंил ह cancel अ कूकर को साप्व कर लेते लाज देते हैं भूल्वा में फ्लेबर रहेगा endlessly set मीला लेंगे अच्छे हैं कि ने नहीं स्वाद की सब दें तो चाहित कि लेंगे 30 सीटों लगांगे दिखाते आप सब्सक्राह्स पोह साधर का लाल तो दो से तीन शीटी हमने लगा दिया है सिटी इसकी प्रैसर वेi निकल चुका है देखते हैं कैसे हमारा गाजर गला है तो देखे गाजर हमारा ह्वारा कल गया है देखें तो पानी डाला नहीं हमने इतना पानी ऐसे छोड़ देता pandie डालना नहीं है देखे बहुत अच्छा गल गया यह तो फिर इसको हम रखते हैं गैस में डालेंगे दूद दूद हमने उबाल के रखाया आप हम इसमें डालते हैं दूद गाजर में जितना हमें जरुआ थे कि उतने ही डालेंगे तो हम ऐसे ही पकालेंगे गाजर और दूद को शुकाएंगे तो दोस्तों देख रियों कितना हमारा भी शुक गया है दूद थोड़ा बहुत और रहे दिया है गाजर हमारा अच्छे से गल गया है देखे तो पूरा शुकाएंगे हम इसको इसके बाद तभी हमारा हल्वा तय तब हम इसको हल्का सक्रेश करेंगे गल गया है वैसे तो गाजर पर हल्का हल्का करेश कर सकते हो इसी से कर देंगे तो थोड़े इसको शूगने देंगे उसके बार तब करेंगे हम इसको शूगने देते हैं तो ढगा नहीं रखना है ऐसी खुला ही रखना है नहीं तो दूद सुगें गंगी तो दूध हमारे सुग गया है देखे बहुत अच्छा से गाजर भी गल गया है से से क्रेश कर लेते हैं गाजर को ऐसे एक स्धाइर हो गया थोड़ा भूट और करेंगे कि ऐसी इसी तरीके से करना है हल्का हल्का जाधा नहीं देखे बहुत अच्छा हो गया ज्यादा वो जरुद नहीं पड़ रही है क्रेश करनेगा क्योंकि एसी गल के वह हो गया बिल्गुल देखे और दूद भी बिल्कुल शूग गया एक दम शूग गया तो अभी थोड़ा पर सुने देते हैं हल्का और लग रहा है क्योंकि चीनी भी डालेंगे तो वह भी पानी चुड़ेगा तो थोड़ा इसको और सुने देते हैं फिर टिखाते हैं आपको हमारे हल्वा कैसे बना है तो इस तरके से एक बार जरूर बना के देखें कोई ज्यादा महनत नहीं है फटा फट दो शुटी लगाये बस हो गया ज्यादा टैम नहीं लगा देखिए कोई महनत भी नहीं लगी ज्यादा तो हलुआ बनके हमारे तयार हो गया है बिल्कुल एकदम शूखा बन गया है थोड़ा हमें उपर से डालेंगे खोया करश करके डालेंगे खोया तो खोया वहमें अच्छेशी मिला दिया है देखिए बहुत आछा अलुआ बनके तयार हो गया है उपर से हम डालते हैं थोड़ाशा काजू काजू हमने छोटे-छोटे टुगडाओ में वह कर दिया है तो काजू को भी हम मिक्षे कर दिंगे अच् तो ठोलेसा हम टालेंगे चीनि深 ज्यादा नहीं दालेंगे कि कि गाजर पहले सहिं मिठा रहता है तो हम वह सभी कम मिठा को मिठा खाते हैं तो ठोल दिशनुक्न हम ख़ुती को टूशी बहुतली से भी आधि कौटेरि आता ही डालेंगे तो चीनि को हम अच्छेचे तो देखिए बहुत अच्छा हमारा हलुआ बनके त्यार हो गया है कोई कोई निक हैगा कि एक कदू कास्कारा नहीं है आशे बनाया है करके से मशी हो गया जैसे हमको चाहिए था वैसे बन गया एक दम तो थोड़ा हम और पकालेंगे इसको चीनी वो चीनी थोड़ा फ़ाद थोड़ेगा तो थोड़े सुगा लेंगे तो हलुवद बन केतार हो गया है गैस को करते हैं बंद तो देखिए हलुआ बनके हमारे एक दम तयार है और यसे हम करते हैं गानिश काजू का तो इस तरके से एक बार जरूर बना के देखें बहुत अच्छा गाजर का हलुआ अच्छा टेस्टिक बनता है तो अगर रेशिबी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए धनियाबाद मिलते हैं अगले नहीं रेशिबी में